जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत है आपका teachers adda 247 के यूट्यूब चैनल पे। देखिए, दिल्ली की एमसीडी के जो स्कूल्स होते हैं उनके लिए रिक्रूटमेंट रूल में कुछ चेंज किए गए हैं। हालांकि आप में से जो लोग जानते होंगे इसके बारे में, शायद हो सकता है अब तक आपको पता भी चल गया होगा, फिर भी मैं कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ। जैसे ये जो सर्कुलर आया है, इसमें amendment of recruitment rules of category B post in education department in MCD. तो कैटेगरी बी पोस्ट जो है एमसीडी में, टीचिंग डिपार्टमेंट में, जिसे हम प्राइमरी एजुकेटर की बात करते हैं बेसिकली इसमें, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें जो है वो की गई हैं। ये एक लेटर भेजा गया कि अगर किसी को कोई इस पे आपत्ति हो तो या कोई भी बात कहनी हो तो उन्हें तीस दिन का समय दिया गया है। इसका मतलब है कि पीआरटी की वैकेंसीज जो है वो आपकी जल्दी ही देखने को मिलेंगी। तो नंबर ऑफ पोस्ट इसमें क्या है, टीचर है प्राइमरी, नंबर ऑफ मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट क्या है, MCD municipal corporation of Delhi. ठीक है, अब इसमें क्या चीजें बदली गई हैं या क्या चेंज आया है, ठीक है, तो नंबर ऑफ पोस्ट में कोई चेंज नहीं आया, नो चेंज लिखा हुआ है। Number of post, name of the post में कोई चेंज नहीं आया, नंबर ऑफ पोस्ट में चेंज आया इक्कीस हजार छह सौ तीस, दो हजार ग्यारह, subject to variation depending on workload, अभी हो गई है इक्कीस हजार आठ सौ तेईस। तो एक तो कुछ सीटें बढ़ा दी गई। अब इसमें से जो सीटें फ्री होंगी उतनी सीटों पे क्या होगा, आपका नोटिफिकेशन देखने को आपको मिल सकता है। ठीक, ये अभी इस पे क्लियरिटी नहीं है, वो नोटिफिकेशन में ही पता चलेगा कि कितनी सीटों पे आएगा। फिलहाल के लिए आप मान के चलिए कि वर्तमान में इतनी सीटें यहाँ पर बोली जा रही हैं कि अब ये चेंज है कि हमारे पास इतनी सीटें हैं। ठीक है, कैटेगरी सेम है, उसमें कोई चेंज नहीं है। उसके बाद जो सिलेक्शन का पोस्ट है, वेदर सिलेक्शन पोस्ट और नॉन सिलेक्शन पोस्ट, तो ये भी, इसमें भी कोई चेंज नहीं किया गया है। Age limit for direct recruits, यहां पर चेंज हुआ है, और वो चेंज क्या है, तो वो चेंज मैं आपको दिखाना चाहता हूं। पहले क्या था कि 30 साल से अधिक की उम्र नहीं होनी चाहिए, और कह रहा था relaxable, relaxable for government servants up to five years in accordance with the instruction और orders issued by the central government, कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट कोई करती है तो जो लोग सरकारी कर्मचारी हैं उनके लिए क्या हो सकता है, इसके अंदर कोई चेंज हो सकता है। ठीक है, अब यहां पर क्या किया गया है, यहां पर नोट वन और टू, तो यहां पर कह रहा है relaxable for government servants up to five years in accordance, ये तो सेम बात हो गई। टू में देखिए आप क्या कह रहा है, टू में कह रहा है कि relaxation of five years in age to various categories of contract teachers, SSA teachers working in MCD. तो एमसीडी में जो लोग ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहे हैं, यानी गेस्ट टीचर्स के तौर पे काम कर रहे हैं, जो सर्व शिक्षा अभियान में टीचर्स काम कर रहे हैं, उनके लिए पांच साल का रिलैक्सेशन इसमें दिया गया है। ठीक है, तो आमतौर पे 30 वर्ष ही है एज। अगर आप कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर्स थे या एसएसए टीचर्स थे तो आपको 5 साल की छूट दी जा रही है। फिर कह रहा है relaxation in age to S C, S T, O B C, P W D candidate as per जो पहले के नॉर्म्स थे उसी में टाइम टू टाइम होंगे, यानी एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए। तो एस सी, एस टी के लिए आपको पता है 5 साल की छूट थी, ओबीसी के लिए 3 साल की छूट थी। तो ये एक बात इसके अंदर बोली गई है, ये एक बात इसके अंदर बोली गई है। अच्छा, दूसरी एक और बात पे आगे बढ़ लेते हैं, एक और बात पे आगे बढ़ लेते हैं, ठीक है। हम्म, देखिएगा, बाकी तो इसमें कोई ऐसा चेंज है नहीं। एजुकेशन और अदर क्वालिफिकेशन के अंदर बताया गया है कि आपका सीनियर सेकेंडरी होना चाहिए 10+2 और इंटरमीडिएट और its equivalent from a recognised board institution, यानी 12 पास होना चाहिए। अब कह रहा है कि सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with at least 50% marks and 2 year diploma in elementary education by whatever name from a recognised university और बोर्ड। तो 50% तो वैसे भी कर दिया गया था। सीनियर सेकेंडरी अगर आपका एनसीटी वाला है तो 45% पे भी चल जाएगा। सीनियर सेकेंडरी और its equivalent at least 50% marks plus 4 year bachelor और एलिमेंट्री एजुकेशन, तो अगर आपने बीएलएड किया है, 12th पास है, 50% है, तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं। या फिर उसके अलावा कह रहा है कि आपने 12th पास किया है 50% के साथ और आपने 2 साल का डिप्लोमा जो पहले भी था, 2 साल का डिप्लोमा किया है, वो आप कर सकते हो। ग्रेजुएशन प्लस 2 ईयर डिप्लोमा आपने एलिमेंट्री एजुकेशन में किया है तो भी आप इसे कर सकते हैं। Pass in central teachers eligibility test conducted by central board of secondary education. तो जो ये जो बातें दी गई हैं, पहली कंडीशन 12th क्लास पास हो 50% के साथ, 2 साल का डिप्लोमा होना चाहिए। दूसरी कंडीशन एनसीटीई के रिकॉर्डिंग, एनसीटीई का रिकॉग्नाइज 12th पास होना चाहिए 45% मार्क्स के साथ और आपके पास 2 साल का डिप्लोमा होना चाहिए। तीसरी कंडीशन 12th पास हो आपका 50% मार्क्स के साथ और आपका bachelor of elementary education BElEd जिसे बोलते हैं वो होना चाहिए। चौथी कंडीशन, अगर आपने 12th पास किया है 50% के साथ और आपके पास 2 साल का डिप्लोमा है तो भी आप क्या कर सकते हैं, इसमें फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपने diploma in education special education में किया हुआ है तब भी आप फॉर्म इसमें भर सकते हैं, ठीक है। दूसरी कंडीशन है कि आपका सीटेट पेपर 1 का क्या होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए। तीसरी कंडीशन है मस्ट हैव पास्ड हिंदी और उर्दू और पंजाबी और English as a subject of secondary और सीनियर सेकेंडरी और हायर लेवल। तो इनमें से को, आपने कोई एक पढ़ा हो, आमतौर पे सारे लोग पढ़े होते हैं। अब इसमें नोट कह रहा है relaxation up to 5% in the qualifying marks shall be allowed to the candidates belonging to reserve categories such as S C, S T, OBC या पीएच कैटेगरी से हैं। तो अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग या फिर आप पीएच कैटेगरी से हैं तो आपको उसके अंदर पाँच साल का, पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिल सकता है, जो 50% की बाध्यता रखी गई है उसके अंदर। और फिर नोट 2 में कह रहा है qualification are relaxable Relaxable at the discretion of the competent authority for reason, मतलब जैसा वो बनाएंगे उस हिसाब से, अगर वो कोई चेंज करते हैं तो उस हिसाब से ये चीज़ होनी चाहिए। अब रही बात की कब तक क्या होगा और क्या चीज़ें उसके अंदर आएंगी, और तो कोई ऐसा है नहीं, मैंने देख लिया सारा, ठीक है, बाकी तो no change no change no change है, ठीक है। तो अब मुद्दा यह है कि कब तक ये वैकेंसी आएगी, कितनी सीटों पे वैकेंसी आएगी, थोड़े दिन में क्लियर हो जाएगा। मुझे लगता है कि महीने भर के अंदर इस पे आ, सारी चीज़ें हो जानी चाहिए। तो इलेक्शन के बाद आप जो है वो वैकेंसीज देख सकते हैं और DSSSB जल्दी पेपर लेती है, अगर कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत ना हो तो इस साल के अंत तक पीआरटी की एक वैकेंसी क्लियर भी हो जाएगी DSSSB की तरफ से। तो आप लोग अपनी तैयारी में जुट जाइए, जनरल पेपर की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए आप हमारे बैचेज़ में जुड़ सकते हैं, आप टेस्ट सीरीज़ में जुड़ सकते हैं और जो लोग बैचेज़ में पढ़ना चाहते हैं वो जुड़ सकते हैं। स्क्रीन पर नंबर आ रहा होगा, उस नंबर पर कॉल कर लीजिएगा बैचेज़ से जुड़ने के लिए, ठीक है। ध्यान रखिएगा अपना। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।